हेलो गाइस, मैं हूं काजल और आप देख रहे हो Kajal Pregnancy Point. तो कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूं आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे और आपकी pregnancy भी काफ़ी अच्छी चल रही होगी। तो फ्रेंड्स, आज मैं आपको 10 या 15 सिम्टम्स बेबी बॉय के ऐसे गिनवाने वाली हूँ जो आपको पूरा कंफर्म कर देगा कि आपके गर्भ में पल रहा शिशु जो है वो एक बेटा होगा। फ्रेंड्स, ये सिम्टम्स जो मैं आपको बताने वाली हूँ ये सिर्फ उन महिलाओं के बताऊंगी जिन महिलाओं ने जो है बेबी बॉय को जन्म दिया है। और साथ में हमारे घर के जो बड़े बुज़ुर्ग बताया करते हैं, जो हमारे घर के गांव के लोग बताया करते हैं कि ये जो महिला के साथ वो बाहरी तौर पे देखे जाते हैं लक्षण, जैसे कि आपकी चाल ढाल को देख के, आपके खान पान के तरीकों को देख के, आपके पेट को देख के, आपके नींद के ऊपर भी बहुत सारी हमारे जो घर की ओल्ड वाइफ्स बताया करती हैं वो सिम्टम्स मैं आपको बताने वाली हूँ। तो अगर आपको भी ये मन में एक बारी जिज्ञासा आई है ये जानने की कि जो आपके साथ ये सिम्टम्स हो रहे हैं ये बेबी बॉय के हैं या बेबी गर्ल के हैं, तो फ्रेंड्स इस वीडियो को आपको बिना स्किप किए हुए लास्ट तक ज़रूर देखना है ताकि आपको कंफर्म हो जाए कि बेबी बॉय के क्या सिम्टम्स होते हैं। क्योंकि फ्रेंड्स, जब भी हमारी pregnancy कंसीव होती है तो 9 महीने के दौरान कभी ना कभी हमारे मन में ये सवाल ज़रूर उठता है कि होने वाली संतान हमारे एक बेटा होगा या फिर एक बेटी होगी। तो अगर आपको भी अपने ये सिम्टम्स जानने हैं कि आपके जो सिम्टम्स आपके साथ हो रहे हैं वो एक बेटे के हैं या फिर एक बेटी के हैं, तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना, क्योंकि मैं यहाँ पे बेबी बॉय के सिम्टम्स आपके साथ शेयर करती हूँ। तो पहला सिम्टम्स है फ्रेंड्स कि आपका वज़न बढ़ना। pregnancy के दौरान आम तौर पे हर एक गर्भवती महिला का वज़न जो है 8 से 10 किलो तक बढ़ता है। बट अगर आपकी pregnancy में आपका वज़न जो है वो 10 या 8 किलो से ज़्यादा बढ़ा है, मतलब कि 12 किलो तक बढ़ा है फ्रेंड्स, तो ये बहुत ही सटीक लक्षण माना जाता है कि आपके गर्भ में होने वाली संतान जो है वो एक बेबी बॉय होगा। फ्रेंड्स, ये लक्षण बहुत ही सटीक है और जिन महिलाओं ने बेबी बॉय को जन्म दिया है उनके अंदर भी ये सिम्टम्स बहुत ज़्यादा मैच हुआ। इसके बाद दूसरा सिम्टम्स है फ्रेंड्स, जो आपके पेट के ऊपर एक लाइन बनती है। बहुत सारी महिलाओं ने मुझे बताया है फ्रेंड्स कि उनकी चेस्ट से लेके, जो आपके स्तन से लेके नाभि तक तो लाइन सीधी थी और नाभि के नीचे जो है वो हल्की सी टेढ़ी हो गई थी। तो अगर आपके साथ भी ये सिम्टम्स मैच हो रहा है तो आप 50% तक अनुमान लगा सकते हैं इस कंडीशन से कि आपके गर्भ में पल रहा शिशु जो है वो एक बेबी बॉय होगा। बट फ्रेंड्स 80% महिलाओं के साथ ये लक्षण ऐसे सटीक हुआ है कि अगर आपके पेट के ऊपर की जो लाइन बनती है वो बिल्कुल सीधी और गहरी बनती है फ्रेंड्स, तो ये बहुत ही सटीक अनुमान लगाया जाता है कि आपके गर्भ में पल रहा शिशु जो है वो एक बेबी बॉय होगा।
क्योंकि फ्रेंड्स ये लक्षण मेरे साथ बिल्कुल सटीक बैठा था। जो मेरे गर्भ के ऊपर लाइन बनी थी वो बिल्कुल बिल्कुल सीधी बनी थी। तो अगर आपकी लाइन भी जो है बिल्कुल सीधी बनी है तो आप अनुमान लगा सकते हैं कि आपके गर्भ में पल रहा शिशु जो है वो एक बेटा होगा। फ्रेंड्स मेरे पास ये भी कमेंट आते हैं कि मैम ये लाइन जो है वो कब बनती है। तो अगर आपकी लाइन फ्रेंड्स, अगर आपकी अभी pregnancy कंसीव हुई है, अगर आपका पहला, दूसरा, तीसरा महीना चल रहा है तो ये लाइन जो है आपको देखने को नहीं मिलेगी। मगर जब आपका सेकंड ट्राइमेस्टर और थर्ड ट्राइमेस्टर जो है वो लग जाता है, कहने का मतलब फ्रेंड्स मेरा ये है कि अगर आपका पाँच से लेके नौवें महीने के बीच में अगर आप देखोगे तो वो लाइन आपको बहुत ज़्यादा विजिबल दिखने लग जाएगी। तब आप अनुमान लगा पाएंगे कि आपके गर्भ में पल रहा शिशु जो है वो एक लड़का होगा या फिर एक लड़की होगी। इसके बाद ये है फ्रेंड्स कि बच्चे की हलचल महसूस होना। अगर आपको बच्चे की हलचल बहुत ज़्यादा महसूस होती है तो कहा जाता है फ्रेंड्स कि आपके होने वाली जो संतान है वो एक बेटा होगा, क्योंकि जब गर्भ में हमारे बेटा होता है तो हलचल जो है वो ज़्यादा महसूस होती है। फ्रेंड्स ये लक्षण बहुत सारी महिलाओं के साथ सटीक बैठा और उनको भी जो है बेबी बॉय हुआ है। इसके बाद फ्रेंड्स नेक्स्ट सिम्टम्स ये है कि हमारे घर की ओल्ड वाइफ्स बोला करती हैं कि अगर आपको आपके बच्चे की हलचल जो है वो तीसरे महीने में सुनाई देती है तो आने वाली जो संतान होती है वो बेबी गर्ल होती है। वहीं पे वो बोला करती हैं कि अगर आपको बच्चे की हलचल जो है वो चौथे या पाँचवें महीने में सुनाई देती है तो आपको जो है बेबी बॉय के चांस ज़्यादा होते हैं। तो फ्रेंड्स मुझे आप ये बताना कि आपके बच्चे की हलचल आपको कब महसूस हुई थी, ताकि मैं आपको बता पाऊँ कि आपके गर्भ में पल रहा शिशु जो है वो एक बेटा होगा या फिर एक बेटी होगी। फ्रेंड्स बहुत सारी महिला ऐसी हैं जो पहली बार pregnancy, पहली pregnancy जो है वो कंसीव कर रही हैं, उनको नहीं पता है कि बच्चे की मूवमेंट क्या होती हैं। वो मुझे मैसेज करती हैं कि मैम एक से लेकर तीन महीने के बीच में ही हमको जो है मूवमेंट महसूस हो गई है, तो हमको बेबी गर्ल होगी या बेबी बॉय होगा। तो फ्रेंड्स मैं आपको बताना चाहती हूँ कि एक से लेकर तीन महीने के बीच में आपको कोई भी हलचल महसूस नहीं होती है, क्योंकि उस टाइम पे जो है बच्चा बहुत ही नाजुक होता है, बहुत ही छोटा होता है। मतलब कि आप ये समझ लो एक काबुली चने के बराबर होता है। तो बच्चे की हलचल नहीं होती है, आपके पेट में जो है कहीं ना कहीं गैस बन रही होती है, जिसकी वजह से जो है आपको पेट में ऐसा लगता है कि हमारे बच्चे की जो है हलचल महसूस हो रही है, ठीक है। इसके बाद फ्रेंड्स ये है कि नाभि का बाहर और अंदर जाना क्या संकेत देता है। तो फ्रेंड्स अगर आपकी pregnancy के दौरान आपकी नाभि भी ज़रूरत से ज़्यादा बाहर आ गई है फ्रेंड्स, तो ये बोला जाता है कि होने वाली संतान आपके बेबी बॉय ही होगा।
बट बहुत सारी महिलाओं ने ये ऐसा एक्सपीरियंस भी किया है कि जिन महिलाओं की नाभि बाहर आई थी उनको सच में जो है बेबी बॉय हुआ है। बट मैं आपको ये नहीं बोल रही हूँ कि आपकी नाभि अगर बाहर नहीं आ रही है तो आपको जो है बेबी गर्ल होने के ज़्यादा चांस होते हैं। देखिए फ्रेंड्स, ये बड़े बुज़ुर्गों के और सालों साल से चले हुए आ रहे ऐसे लक्षण हैं जो बहुत सारी महिलाओं पे तो सटीक बैठते हैं और बहुत सारियों पे नहीं बैठते हैं। तो अगर आपके साथ ये लक्षण सटीक बैठते हैं तो आपको जो है बड़े बुज़ुर्गों की बातों के ऊपर जो है विश्वास हो जाएगा कि जो ये बड़े बुज़ुर्गों की बातें होती है वो हकीकत में सच हो जाती है। इसके बाद फ्रेंड्स ये है कि बच्चे की धड़कन 140 से ऊपर आना। अगर आपके बच्चे की धड़कन भी 140 से ऊपर आती है तो आप कहीं ना कहीं ये 100 परसेंट मैं अपनी तरफ से बोल सकती हूँ फ्रेंड्स कि आपके होने वाली जो संतान है वो एक बेबी बॉय हो सकता है। क्योंकि मेरा एक्सपीरियंस कहलाता है फ्रेंड्स, क्योंकि मेरे जो ultrasound हुए थे उस रिपोर्ट्स में और मेरी बहुत सारी ऐसी सब्सक्राइबर हैं जिनके बहुत सारे ultrasound हुए pregnancy के दौरान और हर एक pregnancy में और हर एक ultrasound में फ्रेंड्स बच्चे की एफएचआर जो है, जो बच्चे की हार्ट बीट होती है, वो 140 से ऊपर ही आई थी और उनको भी बेबी बॉय हुआ था और मुझे भी बेबी बॉय हुआ है। तो अगर आपके बच्चे की हलचल भी फ्रेंड्स 140 से ऊपर आती है तो कहीं ना कहीं आप अंदाज़ा लगा सकते हो कि आपके गर्भ में पल रहा शिशु जो है वो एक बेबी बॉय हो सकता है। इसके बाद फ्रेंड्स नेक्स्ट सिम्टम्स ये है कि आपके पेशाब का कलर चेंज होना। pregnancy के दौरान फ्रेंड्स पेशाब का कलर चेंज होता है जैसे ही आप pregnancy कंसीव करते हैं। ये एक हमारा अर्ली pregnancy symptoms भी कहलाता है। बट अगर आप पानी का इंटेक भी अच्छे से कर रहे हैं और तब भी जो है, तब भी आपका यूरिन का कलर, पेशाब का कलर डार्क आ रहा है, तो कहीं ना कहीं ये संकेत देता है कि होने वाली संतान जो है वो एक बेटा होगा। फ्रेंड्स ये वो लक्षण है जिन महिलाओं ने बेबी बॉय को जन्म दिया है और उन्होंने मुझे अपना एक्सपीरियंस बताया है ताकि मैं आप लोगों को शेयर कर सकूं और आपको कई हद तक अनुमान लग सके कि होने वाली संतान जो है वो एक बेटा होगा या फिर एक बेटी होगी। फ्रेंड्स अगर आपको चटपटा खाने की क्रेविंग होती है pregnancy की जैसी कंसीव होता है और आपको चटपटा खाने की क्रेविंग होती है और आपको जो है स्टार्टिंग के महीनों में चटपटा खा रहे हो और लास्ट के महीने में आपको एकदम से क्रेविंग जो है आपकी चेंज हो गई है, आप जो है मीठा खाना पसंद करते हैं, तो भी ये माना जाता है कि आपके गर्भ में पल रहा शिशु जो है वो एक बेटा होगा। फ्रेंड्स एक और बात मैं आपको बोलना चाहती हूँ, जो ये लक्षण मैंने बताए हैं ना, उन लक्षणों को सिर्फ आपको सुनना है और अपने ऊपर आजमाना है कि ये सिम्टम्स आपके साथ हो रहे हैं या फिर नहीं हो रहे हैं, ठीक है। उसके बाद आप मुझे कमेंट्स बॉक्स में कमेंट्स करके ज़रूर बताना आपके साथ ये कौन-कौन से सिम्टम्स मैच हुए हैं, ठीक है।
इसके बाद फ्रेंड्स आपको एक और गुजारिश करूँगी, मेरा एक और चैनल है Kajal baby care. After delivery आपको अपने बेबी की केयर कैसे करनी है, मैं वहाँ पे आपके लिए रोज़ वीडियो लेके आती रहती हूँ कि बेबी की केयर कैसे करनी है आपको। अगर आप पहली बार माँ बन रही हैं और कोई भी आपके पास बड़ा बुज़ुर्ग नहीं है तो आपके लिए वो चैनल बहुत ही अच्छा और फ़ायदेमंद रहेगा। तो फटाफट से जाके काजल बेबी केयर को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर हिट करना ताकि उसकी भी नोटिफिकेशन आपको मिल सके टाइम टू टाइम। और अगर आपको इस वीडियो के माध्यम से कोई सवाल पूछना हो या फिर कोई वीडियो बनवानी हो या फिर आपका कोई डाउट रहा हो तो आप मुझे कमेंट्स बॉक्स में कमेंट ज़रूर कर सकते हो, या फिर मैं उसके कमेंट का आपका रिप्लाई दूंगी या फिर वीडियो बनाने की पूरी कोशिश करूंगी। मिलती हूँ मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, जब तक अपना ध्यान रखना। Bye bye, take care guys.